हेलो रिवान, वेलकम टू फार्मा रोक्स यूट्यूब चैनल, फार्मा रोक्स के यूट्यूब एज़ूगेस्टन चैनल पे आपकाज स्वागत है आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे पैनिस येस्ट इंफेक्शन के बारे में तो सीखते हैं डिटेल में के बारे में उसकी डिटेल स्टडी तो मेडिशन इ सलिटेट कोर्स के लिए डाउनलोड करें अप्लिकेशन फार्मा रोक्स और जापबर सिखे medicines के basic use के बारे में उनके dose, side effect, warning and contraindication एक साल तक वो भी affordable price में सरल भासा में तो भी download कर लिजी application Pharma Rocks की जो Android application है Google Play Store पे Apple iPhone, FF Store पे link आपको description box के अंदर मिल जाएगी तो अब समझते हैं पैनिस इस्ट infection के बारे में तो simply Hindi में समझे तो उसको link का संक्रमान कहा जाता है कि पूरूसो के अंदर जो link के आसपास इनफेक्शन होता है तो उसको पैनिस इस्ट infection कर आ जाता है और उसपेसिली क्या होता है कि वहाँ पे सूझन हो जाती है पहले से कि इस्ट के infection के कारण वहाँ पे सूझन आ जाती है जो फूग होती है उसके वहाँ पे ग्रोफ होने के करण इंफेक्शन होता है कि पैनिस के आसपास और उसके अंदर के इरिया में specially जो candida करके जो फूग होती है उसका infection होती है तो यहाप आप diagram में देखो कि तो आपको proper समझ में आएगा कि यह candida को कई बार candida balanitis भी कहा जाता है किसके अंदर specially क्या होता है कि जो healthy penis होता है कि वहापे उसका glanes का region और for skin का reason आप यहापे देख सकते हैं कि वहापे किसी भी तरह कि ना ही proper ऐसी redness है और ना ही कोई ऐसे सूजन वगरा के normal condition है but वहापे यह candida जो फूग होती है उसके growth के करण उसके infection के करण problem यह होता है कि वह penis infected बनता है संक्रमित होता है और वहापे redness देखने को मिलती है फिर blotchy racist मलब कि वहापे racist develop हो जाता है और वहाँ से discharge जो आना जो है वो शुरू हो जाता है तो इसको जो है simple हम medical conditions में कहते है candida ballinitis हम कहते है तो उसके symptoms हम देखे तो सबसे पहले वहापे soreness जैसा आप feel करते हैं मलब कि आपको racist जैसा वहाँ पे develop हो जाना ऐसी condition फिल होते हैं कि यहाँ पे आप देखो कि जो अलग-अलग racist जो develop हो है वो मैं आपको यहाँ पे mark करके देखा कि यहाँ पे देखो कि यह वाले बाग पे एक racist है फिर यहाँ पे जो आप यह red-red कलर के जो racist जैसा देख रहा है कि दाने जैसे racist वहाँ पे वो develop हो जाते हैं वहाँ पे आपको इची नियस में लगी खुझली होती है फिर जो पैनिस का जो reason है वहाँ से discharge बाहर आता है कि जैसे कहते कि link से discharge बाहर आना कि abnormal continuously ऐसा discharge वहाँ से बाहर आता है और वो काफी ठीक होता है कि यह आप आप देखो कि यह जो white color का जो portion दिखाया गया है कि ऐसा discharge जो लिंक से बाहर आता रहता है फिर वहाँ पे काफी redness हो जाती है कि जो normal redness या फिर normal जो color होता है उसके compare में काफी वहाँ पे जो है वो redness हो जाती है कि जिसको लालपन कहा जाता है pain visus करता है person के काफी दर्द होता है और वहाँ पे फिर सुजन हो जाती है तो यह primary symptoms develop होते हैं कि जब आपको yeast के करण जो है वो link का संक्रमन होता है आगे देखे तो उसके reason क्या होते है तो उसका जो primary reason है वो है fungus candida कि या पे जो आप diagram में जो fungus देख रहे है ये fungus की जब overgrowth हो जाती है कि जो normal amount में तो वो हमारे body के उपर ये food जो है वो present होते है बट जब उसकी growth काफी बढ़ जाती है excessive growth हो जाती है उसके करण वहाँ पे जो वो संक्रमाण फ्यलता है तो उसको का जाता है कि overgrowth of candida तीसरा reason हम देखे तो जो unprotected sexual intercourse वगड़ा होता है और ऐसे female partner के साथ ऐसी woman के साथ होता है कि जिनको already vaginal infection है कि vaginal infection है या फिर vaginal yeast infection है और ऐसे female के साथ unprotected sexual intercourse होता है तो वो संक्रमाण जो है वो आपको लग सकता है तो एक sexually भी वो transmitted होता है चौथा एक reason देखे तो जो पैनिस का जो reason होता है या फिर जो पैनाईल एरिया कहा जाता है कि वहाँ पे आप proper hygiene नहीं रखते है कि poor hygiene कि proper आप hygiene condition ही maintain नहीं करते तो उसके करण आपको वहाँ पे infection हो सकता है फिर regular जो है वहाँ dirty जो होते है public toilets की जो काफी गंदी हालत में होता है ऐसे public toilets आप regularly यूज़ करते कि वहाँ पे ना ही proper clean हो रहा है ना ही वो अच्छे से wash हो रहा है और ऐसे toilet या फिर ऐसे bathroom आप regular यूज़ करते तो भी आपको ये infection हो सकता है फिर जो आपके penis का जो portion ही उसको आप proper clean नहीं करते regularly तो भी आपको वहाँ पे आगे जाके ये infection जो फैल सकता है और unnatural sexual activities जो होती है कि जिसको और प्राकृतिक योन गतिवीदिया जो हम कहते है तो उसके करन भी आपको ये infection हो सकता है तो ये हो गए उसके reason कि ये सभी reasons से आपको panisist infection हो सकता है उसकी prevention की हम बात करें तो सबसे पहले तो आपको जो unprotected sexual intercourse होता है उसको जो हो avoid करना चाहिए कि अगर किसी female को या फिर किसी female partner को वज़ेनल infection है फिर जो panisist का जो reason होता है panel area जिसको कहते हम तो वहाँ पे आप proper hygiene जो हो maintain रखे कि वहाँ जो हो proper आप उसको clean रख सकते है avoid कर ले dirty public toilet को use करना panisist region को अच्छे से जो हो clean करना चाहिए और unnatural sexual activities जो होती है उनको avoid करने चाहिए कि जो अप्रावक्रोधिक योन गति वीडियो से आपको जो हो बचना चाहिए तो यह सभी से आप जो हो panis infection से जो हो बच सकते है अब बात करते हैं उसके diagnosis के कि अगर किसी को infection हुआ है तो उसका diagnosis के ऐसे होगा तो सबसे पहले physical examination से हो सकता है कि जब physical examination होता है panis reason के तो उससे पता चलता है second sign and symptoms के basis पे भी diagnosis हो जाता है कि आप जो sign and symptoms जो बताते हैं उससे भी पता चलता है फिर patient की medical history कि अगर आपको समझे कि urinary tract infection हुआ था और उस दोरान आपने proper treatment नहीं ली थी तो उसके करन पे आगे जाकिए प्रॉपर जो एक्जमाइन किया जता है कि ऐसे जो cotton swab आते हैं उसको use करके जो वो sample लिया जता है और उसकी proper microscopic study की जाती है identification के लिए कौन से रीजन से आपको ये infection हुआ है और last में कई बार blood या फिर urine test भी किया जता है उसके diagnosis के लिए अब आगे समझते हैं उसके treatment के treatment के लिए कौन से options बनते हैं तो पहला option बनता है कि जो intimate hyacin wash आते हैं पूरूसों के लिए वो आप use कर सकते हैं दुसरा oral medications जो होती है उससे भी आप उसको treat कर सकते हैं फिर अगर कोई patient oral ही वो medications नहीं लेता तो वो आप injection के थ्रूबी वो medication जो हो ले सकते हैं तो एक injection का भी option बनता है कि जो medications आप oral में खाते हैं वो समझे कि injection form में available है तो आप उसके injection भी लगवा सकते हैं herbal creams भी आती है कि जिससे आप ये infection को काम कर सकते हैं और चौथा over the counter antifungal cream से भी ये infection जो वो काम हो जाता है तो सबसे पहले सुरुवात करते है man's intimate hygiene wash से तो जो intimate hygiene wash इस तरह से आते कि जैसे vaginal infection के दरान जो we wash यूज होता है इंटी wash वगरा यूज होता है उसी तरह से पूरूसों के लिए भी एक hygiene wash होता है कि ये hygiene wash से आप अपने जो intimate areas होते हैं उसको अच्छे से clean करते कि वो क्या करते है कि आपको कुछ ऐसी properties provide करते हैं जैसे कि उनके पास antibacterial antifungal properties होती है साथ हो साथ जो intimate hygiene provide करते हैं आपको कि वो जो आपका intimate area है उसको अच्छे से clean करते हैं वहाँ पे जो ऐसी dirty order है मतलब कि unwanted order या फिर खुजली वगे रहा होते हैं तो वो कम करते हैं और वापिस हम जो कि सुजन वगे रहा हैं तो वो कम करेंगे तो यह सभी properties जो वो provide करते हैं तो बहुत सारे ऐसे intimate hygiene products जो वो available होते हैं कि वो आप यूज कर सकते हैं आपके penis infection के दौरान second हम देखें तो oral medications खा सकते हैं जैसे कि कुछ antifungal दवाई आती है antiparasitic medications आती है जैसे कि metronidazol है कि metronidazol के कारण भी इस टाइप की जो infection जो होते हैं वो कम होते हैं तो metronidazol का एक option रहता है आपके पास फिर tinidazol है sacnidazol है nemorazol है and fluconazol तो यह चार ऐसे medication है कि जो काफी popular है इस टाइप के infections के अंदर तो यह patient जो ओरल ही खाता है आगे देखें herbal creams के बारे में तो herbal antiseptic creams जो आती है कि वो क्या करती है आपके fungal infection को जो हो reduce करती है तो कौनसे उसके based option से वो हम देखते है तो सबसे पहले यह cream को जो आपको दिन में तीन बार जो अपलाई करनी होती है कि जहापे आपको infection हुआ है वहाँ पे आप दिन में तीन बार अपलाई कर सकते है कि हेमालिया के भी यह antiseptic creams आती है कि जो multi-purpose cream होती है कि जो आप वहाँ पे अपलाई कर सकते है फिर fungi wean करके भी आती है products तो बहुत सारे इसे antifungal ayurvedic creams होती है कि जो antifungal के तोर पे काम करती है herbal दवाई यह होती है कि जो directly आप affected area पे लगा सकते है फिर over the counter antifungal creams की हम बात करें तो बहुत सारे आपके पास options बन जाते है कि मेको नाजोल है इमीडाजोल के अंदर क्लोटराई माजोल है फ्लूको नाजोल के क्रेम आती है पुवीड़न आयोडीन का आता है clean damycin, metronidazol बहुत सारे आपके पास option बहुत सारे आपके पास option रहे तो सुरुवाद से देखे तो मेको नाजोल की जो क्रेम आती है कि antifungal प्रपर्टी होते है उसके पास तो जब आपको fungus के करन पैनिस के एरिया में infection होते तो वहाँ पर directly आप ये क्रेम जो दिन में है 1% weight by weight कि वह एक broad spectrum antifungal skin cream बनती है कि जो आप infected पैनिस के एरिया पे लगा सकते है फिर flukot edge करके भी skin cream आती कि जो landmark design करता है तो वह भी काफी powerful and effective सा भीत होती है flukonazole भी उसी category में flukonazole के भी gel available होती है कि जो आप वहाँ पर लगा सकते है उसके बाद matrozil के जो gel आते कि जो matroindazole है कि वह आप संज़े कि औरली खाने से ठीक नहीं हो रहा तो आप उसके cream वगेरा भी apply कर सकते है affected area पे और clindamycin phosphate के भी gel available होती है यह सब option रहते है आपको penis infection को ठीक करने के लिए तो SEC के अलग-अलग बीमारियों के बारे में उनकी इलाज के बारे में दवायों के basic use के बारे में इनके dose side effect, warning and contraindication एक साल तक affordable price में वो भी सरल बास हमें PharmaRox के mobile application के उपर तो download कर लिए application PharmaRox और affordable price में यह सब course इसको access करे जदा जानकरे के लिए आप 90163122020 पे आप हमें whatsapp कर सकते है या फिर directly आप डाउनलोड कर सकते है Google Play Store पर से या फिर app store से link हमने आपको description box में दे दी है कोई भी query हो तो आप 90163122020 पे contact कर सकते है good luck and all the best